तो इस Republic Day यानि 26 January 2013 को Operation Friday नाम की Crime Thriller Movie G5 पे आई जिसमें रंडी फुड़ा और Sunil City एक साथ देखने को मिले। आसे इस मुवी के कहीं प्रमोशन नहीं किया गया है, यूटूबर पर बी सिर्फ एक दो ट्रीलर ही है और इसके लावा मेरे ख्याल से कोई पुरानी मुवी यानि क कोई पुराना प्रोजेक्ट है जो अभी कंप्लीट करके इसको G5 पर रिलीज किया गया है, क्योंकि मुवी में Sunil City काफी यंग लग रहे हैं और जो सैट्स हैं और लोकेशन्स हैं और एक्टर्स हैं वो सब काफी पुराने नजर आते हैं, बकि मुझे इस बारे में कोई और इनफोर्मेशन नहीं मिली तो I'm not sure, लेकिन फिर भी मुवी 2023 में आई है तो बात करते हैं ये कैसी है, फिल्म की कहानी का प्लोट ऐसा है कि जहां स्टोरी फूकस करती है एक बंदे पर, जो की पुलीस का खबरी होता है, जिसके बाद उसकी लाइफ में ऐसा कुछ होता है कि वो एक बहुत बड़ा शूटर बन जाता है, और धीरे धीरे वो क्राइम की दुनिया में घुस्ता चला जाता है, जहां वो लास्ट में जाकर एक आतंगवादियों के ग्रूप को जॉइन कर लेता है, मुवी में पुलीस वाली का किरदार निबाया है, सुनिल सेटी ने, औ और अगर बात करें स्टूरी की कि वो कितना एंट्रेइन कर पाती है, तो मैं यही कहूंगा कि इस टाइप की मुवीज हम बहुत बार देख चुके हैं, फिल्म में कुछ भी नया नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आपको ऐसी गैंक्सर टाइप की मुवीज पसंद है तो शायद ही आपको सही लग सकती है, बाकी कॉंसेप्ट में कुछ भी नया नहीं है, वही पुराना एक बंदा जो गरीबी लाचारी में कुछ कर बैटता है और धीरे धीरे वो एक गैंक्सर बन जाता है, और फिर एक पुलीस वाला लास में उसको पकड़ के मार डालता है, तो इसी टाइब की कहानी को थोड़ा इधर उधर करके हमारे सामने पेश किया गया है, वेल मूवी के स्क्रीन प्ले काफी ठीक ठाक है, डायलोग डिलीवरी, सब डायलोग वगरा सब ओके हैं, और एक्टर्स की परफॉमेंस की बात करें, तो रंदी फुडा और सुनील परफॉमेंस की ठाक है, तो इस फिल्म को बिलकुल भी फैमिली फ्रेंडली नहीं वना सकते, तो एक एवरीज टाइम पास के लिए वन टाइम वाच्ट मुवी ही कह सकते हैं, वो भी उन लोगों के लिए जिन लोगों को इस टाइब की मूवी देखना पसंद है, तो यही थ करके जरूर बताना, see you guys in the next video, bye bye